जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सब संगत को मेरी तरफ से जय गुरुजी। ये मेरा पहला शुक्राना है। मैं दिल्ली से बोल रही हूँ और अपना नाम गुप्त रखना चाहती हूँ। ये मेरा पहला शुक्राना है। जय गुरुजी। एक साल पहले नवंबर में, एक नवंबर को जब करवा चौथ था तो मेरे पति ने मुझे बहुत मारा था और हम लोगों में एक साल से ना कोई बातचीत हो रही थी ना कुछ हो रही थी। मगर जब 2024 में गुरुजी आए, गुरुजी से गुरुजी को हम जानने लग गए, मानने लग गए। पहले मैं जानती नहीं थी कौन है गुरुजी। फिर उसके बाद मैं इनका फ़ोन पे देखती रहती थी गुरुजी का, तो एक आंटी जी थी, फिर उन्होंने भी बताया कि गुरुजी हैं ये, इनका जल प्रसाद लो। मैंने कहा हाँ, मैं इनके सत्संग भी सुनती हूँ। फिर उसके बाद धीरे धीरे गुरुजी का मेरे को स्वरूप उन आंटी ने दे दिया। फिर रोज़ इनकी पूजा पाठ करने लग गई गुरुजी की, मैं चंदन टीका भी लगाने लग गई, जल प्रसाद भी अपने पति अंकल को देने लग गई। तो अब उनके स्वभाव में बहुत मतलब अच्छा हो गया है, वो मेरे से प्यार से भी बोलते हैं और पहले खर्चा पानी नहीं देते थे मगर अब वो देने लग गए हैं मुझे। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम बार शुक्राना गुरुजी। और अभी मेरे घर में मेरी बेटियां हैं जो मेरे पति अंकल की पहले की हैं तीन बेटियां, तो वो अभी मुझे मानती जानती नहीं हैं, पर मुझे पूरा विश्वास है कि गुरुजी सब धीरे धीरे ठीक कर देंगे। और दूसरा मेरा शुक्राना है, दूसरा सत्संग है मेरा कि गुरुजी की कृपा से मैंने अब की जब अपना शुगर टेस्ट करवाया था तो मेरा बिल्कुल नॉर्मल शुगर आया था, ऐसे लग रहा था शुगर है ही नहीं मुझे। और मैं गुरुजी से यही कहती हूँ, हे गुरु महाराज जी, मेरा शुगर की बीमारी बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर दो और मेरी बीमारी बीमारी सब ठीक कर दो और मेरा शरीर भी स्वस्थ कर दो। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। और जो मेरा, जो ये मेरा सत्संग आंटी शेयर कर रही हैं उनकी भी मनोकामना पूर्ण करना, और जो मेरा सत्संग सुन रहे होंगे उनकी भी मनोकामना पूर्ण करना। और अगला सत्संग की मैं तैयारी करती हूँ, फिर दोबारा मैं सत्संग सुनाऊंगी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम बार शुक्राना गुरुजी।
जय गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, आप सबको भी मेरा सुमन आंटी का प्यार भरा जय गुरुजी। संगत जी, गुरु संग की गई प्रीत अंत समय तक साथ निभाएगी, इसलिए उठते बैठते सोते जागते दुनिया के काम करते हुए, सब काम करते हुए सतगुरु से अपना दिल लगाएं, यानी कि जय गुरुजी जय गुरुजी करते रहें, गुरुजी को याद करते रहें। गुरुजी हर पल हर क्षण आपकी रक्षा करेंगे, आपकी फैमिली की रक्षा करेंगे, है ना। और मंत्र जाप करते रहें। मंत्र जाप में बहुत शक्ति है संगत जी। और अभी आपने एक छोटा सा शुक्राना सत्संग सुना आंटी का, और अभी एक शुक्राना सत्संग रिटर्न में है, आप सब संगत जी के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। ध्यान से सुनिएगा संगत जी। और ऐसे प्यारे प्यारे शुक्राना सत्संग शेयर करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सुनने के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ जी, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी आपके सत्संग यहाँ पर अपलोड हों तो आप फटाक से सुन पाएँ, है ना। तो संगत जी, आपके ज़्यादा से ज़्यादा शुक्राना सत्संग बने और मुझे सुमन आंटी को मिले, ऐसी मैं गुरुजी से अरदास करती हूँ कि जो भी सत्संग को सुन रहा है गुरुजी उसकी जो भी मनोकामना है ज़रूर पूरी करें, जल्दी से जल्दी पूरी करें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि हम सत्संग को ध्यान से सुनें। जितना ज़्यादा हम ध्यान से सुनेंगे और जितना ज़्यादा हम शेयर करेंगे उतना ही मात्रा में हमें पॉजिटिविटी लौट लौट के मिलती रहेगी, यानी कि खुशियाँ हमें मिलती रहेंगी। तो शेयर करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके भी शुक्राना सत्संग है तो ऑडियो में रिकॉर्ड करके आप भेज दीजिएगा 9548842997 पर। और जैसे आपके जो छोटे छोटे शुक्राना हैं तो आप अपना जो भी शुक्राना सत्संग है छोटा सा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा, आपकी हाजिरी लग जाएगी। आपकी जो कोई मन में अरदास है वो गुरुजी से आप कह सकते हैं, लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। गुरुजी के चरणों में ज़रूर पहुंच जाएगी, क्योंकि गुरुजी इस वक्त बिल्कुल मेरे आसपास ही बैठे हैं और सत्संग को शेयर करते हुए मुझे देख भी रहे हैं कि सुमन आंटी गुरुजी परिवार के साथ सत्संग साझा कर रही हैं। तो संगत जी, ये गुरुजी का हुक्म है कि आप सबको कहा जाए कि सत्संग को पूरा सुनने के बाद शेयर ज़रूर करना है, है ना। तो संगत जी शुरू करते हैं आज का सत्संग। लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं किया है तो कर लीजिएगा। आंटी जी लिखते हैं, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, गुरुजी संगत जी। संगत जी, यह मेरा शुक्राना सत्संग है। मैं आगरा से बबीता बोल रही हूँ। संगत जी, मैं गुरुजी से जून 2024 में कनेक्ट हुई हूँ। संगत जी, शुक्राना सत्संग शुरू करने से पहले मैं गुरुजी का मंत्र जप करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, गुरुजी से जुड़ने से पहले मैं बहुत परेशान थी। मेरे घर में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रखी थी, मतलब फाइनेंशियली भी बहुत परेशान थी, बट उससे ज़्यादा परेशान मेरे घर में कुछ मेरे अपने लोगों ने कलेश करवा रखा था मेरे बच्चों के बीच, जो कि दिन रात दिन रात कलेश होता रहता था और मैं रोती रहती थी और मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। मैं अपने बिहारी जी से भी बहुत अरदास करती थी, क्योंकि मैं उनकी सेवा करती हूँ लड्डू गोपाल की, पर मेरे कष्ट ख़त्म नहीं होने जा रहे थे।
कष्ट ख़त्म नहीं होने का नाम ले रहे थे। फिर मैं अपने गुरुजी से जुड़ी, कैसे जुड़ी यह मैं आपको बताती हूँ। मेरी फ्रेंड दिल्ली में रहती है और मैं आगरा में रहती हूँ। हम दोनों फेसबुक फ्रेंड हैं। वह खुद लेने आई मुझे क्योंकि मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी। मेरे पैरों में दर्द बहुत हो रखा था और मेरी कमर में भी बहुत दर्द था। वह कहती है चल मैं तुझे लेने आई हूँ और फिर वही मैं ही तेरा ट्रीटमेंट करवाऊँगी। तो संगत जी मैं उसके साथ दिल्ली चली गई। मैं जब उसके घर गई तो उसकी एक और सहेली जो दिल्ली में रहती थी उसके यहाँ गुरुजी का सत्संग था। उसने इनविटेशन दिया अपने यहाँ आने के लिए। फिर मैं भी वहीं थी तो वह मुझे भी अपने साथ ले गई और मैंने भी वहाँ गुरुजी का सत्संग अटेंड किया। मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा। वहाँ मैं चाय प्रसाद, लंगर प्रसाद, कड़ा प्रसाद सब खाया। पर संगत जी वहाँ पर बहुत ही प्यारा गुरुजी का स्वरूप है, स्वरूप और बहुत प्यारी गुरुजी की गद्दी सजी हुई थी और बहुत सुंदर गुरुजी का दरबार लग रखा था और म्यूज़िक प्लेयर चल रहा था जिस पर गुरुजी के शब्दवाणी और भजन चल रहे थे। बस हमें चुपचाप होकर बैठना था और सुनना था। मे तो मेरे को मुझे पता नहीं क्यों ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। ऐसा नहीं लगा कि मैं कोई सत्संग अटेंड कर रही हूँ। माफ़ करना मुझे संगत जी, गुरु जी, क्योंकि इससे पहले मैंने गुरु पा का कोई सत्संग अटेंड नहीं किया था, इसलिए मैं कुछ भी नहीं जानती थी गुरु पा के बारे में। वहाँ पर मुझे चाय प्रसाद, जल प्रसाद, समोसा प्रसाद और कड़ा प्रसाद, लंगर प्रसाद मिला, जिसको मैंने बड़े प्रेम से श्रद्धा से ग्रहण किया। जय गुरु जी। फिर हम लोग घर आ गए। दोबारा से फिर मैं दिल्ली गई जुलाई में, तो सात जुलाई को गुरु जी का जन्मदिन था। वहाँ कई कई जगह सत्संग हो रहे थे, तो फिर से मैं वहाँ सत्संग अटेंड करने गई उसी फ्रेंड के यहाँ। तब जाकर मुझे गुरु जी के पास बैठने का मौका मिला। इस बार कुछ अलग ही फील हुआ। उन्होंने मुझसे कड़ा प्रसाद का भोग गुरु जी के समीप रखने को बोला और बोला आपकी कोई भी अरदास हो गुरु जी को बोल देना और कुछ देर तक गुरु जी के पास बैठना है। मैं गुरु जी के आगे बैठी तो संगत जी पता नहीं क्यों एकदम से मेरी आंखों से झरझर आंसू निकलने लगे। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगा कि गुरु जी मुझे दर्शन दे रहे हैं। संगत जी यहाँ उनके चरण स्वरूप रखे थे, उन पर मैंने माथा टेका तो वहाँ के दो फूल मेरे माथे पर भी लगकर आ गए। तो फिर संगत में से किसी ने कहा गुरुजी ने आपको ब्लेस किया है। फिर मुझको बहुत ही अच्छा लगा सत्संग में रहना और मन कर रहा था बैठी रहूं, सत्संग ख़त्म ना हो और मैं बैठी रहूं, बस यहीं बैठी रहूं गुरुजी के आगे। लेकिन संगत जी फिर जैसे ही मैं घर आई मैंने फ़ोन उठाया तो गुरुजी के मैसेज मेरे फ़ोन में फ्लैश हो रहे थे।
इसमें लिखा था, पुत्र तू चिंता ना कर, अब मैं आ गया हूँ और मैं तेरे अंग संग हूँ, मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा, बिल्कुल ठीक कर दूँगा, तू बिल्कुल भी चिंता मत कर और रो मत बिल्कुल भी। मुझे अच्छा नहीं लगता मेरी बच्चियाँ रोते हुए। मुझे गुरुजी का यह मैसेज पढ़कर मुझे और भी ज़्यादा रोना आया। मैंने अपनी फ्रेंड को दिखाया मैसेज तो बोली कि देख ले गुरुजी ने तेरी सुन ली, अब तू जब भी जाए यहाँ से तो गुरुजी का स्वरूप लेकर जाना। उसके यहाँ तीन चार स्वरूप थे पर उसने मुझे नहीं दिया। उसके यहाँ स्वरूप ज़रूर थे पर वह पूजा पाठ नहीं करती थी, वैसे ही लगा रखे थे। जब उसने मेरे मैसेज पढ़े तो उसको भी गुरुजी से जुड़ने की चाहत हुई। फिर मैंने यूट्यूब से गुरुजी के सत्संग सर्च किए और चैनल को सब्सक्राइब किया और मैं सत्संग सुनने लगी। तब वह बोली मुझे भी सेंड कर, मैं भी सत्संग सुनूंगी, मैं भी गुरुजी से जुड़ूंगी। तब मैंने कहा तुम्हारे यहाँ तो ऑलरेडी गुरुजी के इतने सारे स्वरूप हैं, तब भी तुम नहीं जुड़ पाई। तो वो बोली किसी ने दिए थे तभी से ऐसे ही रखे हैं, बस मेरे जीजा जी ही धूपबत्ती दिखा देते थे। फिर संगत जी मैं गुरुजी से जुड़ गई और फिर मैं अपनी अच्छी बुरी जो भी मेरी परेशानी थी सब गुरु पा को बोलने लगी। संगत जी गुरु पा ने मुझे ऐसे वक्त संभाला जब मैं अपने आप को बहुत ही अकेली और असहाय महसूस कर रही थी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। एक्चुअली मेरे घर में बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी थी, मेरे अपने मेरे दुश्मन बने हुए थे, इतने दुश्मन कि वह मेरे संग और मेरे बच्चों के संग झड़ झगड़ा करवा रहे थे और मेरे आगरा आने का इंतज़ार कर रहे थे कि वह आएगी तो फिर बात करेंगे। पर मैं गुरुजी से अरदास करती रही, बोलती रही गुरुजी मैं जाऊंगी तो वह सब लोग मेरे पीछे पड़ जाएंगे, मैं अकेले हूँ गुरुजी, अब आप ही संभालो, देखो आपको क्या करना है, आप जानो आपका काम, गुरुजी मुझे सुरक्षित करो इन लोगों से। फिर संगत जी जब मैं आगरा आई तो किसी ने भी मेरे साथ कोई किसी तरह की भी बात नहीं की। यह है मेरे गुरुजी का चमत्कार संगत जी। तब से लेकर आज तक गुरु पा मेरे घर चमत्कार करते रहते हैं। फिर थोड़े दिन बाद गुरुजी ने मुझे मैसेज देना शुरू किया कि मैं बहुत जल्दी ही तेरे घर आ रहा हूँ, तो तू तैयारी कर ले, कड़ा प्रसाद बना, मुझे भोग लगाना गुलाब जामुन और समोसे का, जब मैं आऊँ तो मुझे भोग लगाना। और फिर गुरुजी ने मुझे बोला कि सात गुरुवार को तू मेरे नाल बैठकर सत्संग कर। मैंने वैसा ही किया। संगत जी मुझे नहीं पता था गुरुजी का स्वरूप कैसे और कहाँ से आएगा, मुझे कुछ नहीं पता था, मैं कुछ नहीं जानती थी। फिर चमत्कार देखते फिर चमत्कार देखिए, गुरुजी ने तीन दिन पहले मुझसे कहना शुरू किया कि मैं बहुत जल्दी तेरे घर आ रहा हूँ। तभी मेरी फ्रेंड का फ़ोन आया, बोली कि मैं तेरे को गुरुजी का ब्लेस किया हुआ स्वरूप भेज रही हूँ, अपने घर का एड्रेस सेंड कर, बृहस्पतिवार तक पहुँच जाएगा। फिर मैंने गुरुजी मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। संग, संगत जी चाहे गुरुजी का शुक्राना फिर मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। फिर चाहे guruji शुक्राना guruji, मैंने अपनी फ्रेंड को अपना एड्रेस सेंड किया और संगत जी जिस दिन स्वरूप आना था उसी दिन सुबह से guruji ने मैसेज देना शुरू कर दिया, आज शाम तक मैं तेरे घर आ रहा हूँ, तैयारी कर ले मेरे स्वागत के लिए, गुलाब के फूल मंगवा ले। फिर संगत जी तभी शाम को सात बजे guruji का स्वरूप लेकर वह बंदा आया और मैं ऊपर से देख रही थी और मैं खुशी खुशी नीचे भागी और मैं मेरी तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा। मैं अपनी बहू को बोली, मेरे गुरुपा आए हैं, मेरे गुरुपा आए हैं, मेरे गुरुपा आए हैं। और मेरी आंखों से झरझर खुशी के आंसू बहने लगे, जैसे कोई बेटे अपने पिता से मिलकर बहुत खुश हो जाती है और बहुत रोने लगती है। ऐसे ही मैं अपने गुरुपा से लिपट कर रोने लगी और मैं गुरुपा पर फूलों की बरसात करते हुए ऊपर लेकर आई और उन्हें यहाँ बैठ, बै, यहाँ पर बैठना था, वहाँ उन्हें स्थान दिया और तुरंत कड़ा प्रसाद बनाना, चाय का भोग लगाया, कड़ा प्रसाद बनाया, चाय का भोग लगाया गुरुपा को। और ठीक उसी दिन गुरुपा का मैं सत्संग करके चुकी थी। अब मैं सत्संग किया, जब मैंने सत्संग किया तो बाहर तितली बालकनी में मेरे पौधे पर बैठी हुई थी। guruji का मैसेज आया कि शाम को मैं तितली रूप में तेरे घर सात बजे आऊँगा, मुझे ब्लेस करने, तुझे ब्लेस करने। तभी संगत जी शाम को सात बजे उसी दिन गुरुपा येलो कलर की बटरफ्लाई में मेरे घर के अंदर आए। जहाँ पर guruji का स्वरूप रखा था वहाँ गोल गोल घूम कर पूरे हॉल में घूम कर चले गए। guruji जय guruji, शुक्राना guruji, शुक्राना, लख लख शुक्राना guruji, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा। संगत जी फिर तो मेरे को guruji हर रोज़ किसी ना किसी रूप में दर्शन देते रहे, जैसे कि रोटी में ओम दर्शन, कबूतर दर्शन, शिव परिवार के दर्शन, चाय में दर्शन, guruji के स्वयं स्वरूप के दर्शन और तितली। तो संगत जी जब से गुरुपा मेरे घर आए हैं तब से लेकर आज तक शाम तक कितने मेरे बालकनी में ही रहती हैं। फिर संगत जी guruji ने मेरे सपने में आकर बहुत सारे कष्ट काटे, जैसे कि मैं बहुत बीमार रहती थी, मेरे पैरों में बहुत दर्द था। मैंने guruji को अरदास की, फिर मेरे पैरों का दर्द ठीक हो गया। फिर अभी रक्षाबंधन को संगत जी क्या हुआ, मेरे पास पाँच रुपये भी नहीं थे त्यौहार मनाने के लिए। फिर मैंने guruji से बोला, पहले दो चार दिन पहले रो रो के अरदास लगाए, guruji मैं कैसे त्यौहार मना पाऊँगी, इतना बड़ा त्यौहार है, भाई के यहाँ क्या लेकर जाऊँगी, कैसे टीका राखी करूँगी, कहीं से कैसे भी करके मेरे पैसों का इंतजाम हो जाए, गुरुपा कुछ ऐसा करो। फिर संगत जी आपको विश्वास नहीं होगा, guruji का मैसेज आया कि आज शाम को थोड़ी देर के लिए अपना मोबाइल तू मेरे स्वरूप नाल रख देना। तब मैंने ऐसा ही किया। रक्षाबंधन से एक दिन पहले अपना फ़ोन guruji के स्वरूप के पास रख दिया और मंत्र जाप किया। उसके बाद मैं अपने काम में लग गई। फिर मैं आकर भी शाम को सात बजे या पूजा करती हूँ, guruji का मंत्र जाप करती हूँ। मैं आकर मोबाइल को जैसे ही खोला और देखा एक मैसेज पड़ा था, उसमें मेरे किसी ने मेरे को किसी ने इक्कीस सौ रुपये भेजे थे। मैं देखकर दंग रह गई और मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। मैंने अपनी बहू को वह मैसेज दिखाया और बोली, देखो यह पैसे कहाँ से आए हैं? और वह बोली, माँ यह पैसे राजस्थान में किसी संजय नायक ने भेजे हैं, आपको आपकी राखी जो आपने भेजी थी उसके बदले। मेरे तो संगत जी होश उड़ गए और मैं गुरुजी को रोते रोते शुक्राना किया और इतना रोना आया, इतना रोना आया, कितना जल्दी गुरुजी सुन लेते हैं संगत जी यह गुरुजी। और मुझे गुरुजी पर खुद से भी ज़्यादा विश्वास होने लगा और मैं गुरुजी के और भी करीब होती गई। और अब यह हाल है कि मैं गुरु कि मैं जब तक गुरुजी से बातें ना कर लूँ, गुरुजी की तारीफ़ ना कर लूँ, गुरुजी के मंत्र जाप ना कर लूँ, मुझे समझ नहीं लगता कुछ भी। ऐसा है हमारे प्या, प्यारे गुरुपा, मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, ऐसे हैं हमारे गुरुपा, इतनी जल्दी सुनते हैं अपनी बेटियों की। फिर संगत जी उसके बाद तीसरा मेडिकल में तीसरा मिरेकल हुआ कि गुरुजी ने बोला, आज मैं तुझे शक्ति के रूप में दर्शन दूंगा तेरे घर की जोत में। संगत जी कल सोमवार को मेरा व्रत था और मैंने गुरुजी के आगे दिया बाती की, तो जोत में सच्ची गुरुजी ने त्रिशक्ति के मुझे साक्षात दर्शन हुए और तितली रूप के भी दर्शन हुए। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। फिर शाम को मुझे सुंदर से फूल में दर्शन दिए गुरुपा ने, और भी गुरुपा ने और अभी भी मैं पूजा करके चुकी हूँ, मंगलवार है, अभी चाय प्रसाद का भोग लगाया था, गुरुजी ने उसमें बालाजी के दर्शन दिए। जय बालाजी महाराज की जय गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी चमत्कार चमत्कार तो बहुत है, पर मुझे बहुत दिनों से मैं शुक्राना नहीं किया, इसलिए भूल रही हूँ, इसलिए मैं भूल रही हूँ। जैसे ही मुझे याद आएंगे मैं आपको फिर से शुक्राना सत्संग शेयर करूँगी, लेकर आऊँगी और गुरुजी के चमत्कार से अवगत कराऊंगी। गुरुजी तब से लेकर आज तक मेरे और मेरे परिवार को ब्लेस करते रहते हैं और अंग संग भी रहते हैं। इतने प्यारे गुरुपा हैं हमारे, बहुत ही सोने सोने गुरुपा हैं। गुरुजी सारी संगत पर ऐसे ही अपनी मेहर बना के रखना और खूब खूब ब्लेसिंग देना, और जो मेरा सत्संग आंटी जी शेयर करेंगे उन पर और उनके परिवार पर भी बहुत बहुत अपनी कृपा बरसाते रहना। गुरुपा उन्हें भी खूब ब्लेस करना। गुरुजी मुझ पर और मेरे परिवार पर अपनी मेहर बना कर रखना। गुरुपा संगत जी शुक्राना सत्संग बहुत बड़ा हो रहा है, इसलिए दूसरा शुक्राना सत्संग जल्दी शेयर करूंगी। आज का सत्संग यहीं तक। मैं गुरुपा को बहुत बहुत शुक्राना करना चाहती हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, लख लख शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। संगत जी शुक्राना सत्संग करते हुए मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और गुरुजी आप भी जय गुरुजी, संगत जी जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, लख लख शुक्राना गुरुजी, कोटि कोटि शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय, जय गुरुजी। संगत जी मैं सुमन आंटी आपका सत्संग शेयर कर रही हूँ, क्योंकि आपने बोला जो भी मेरा सत्संग शेयर कर रहा है, आपने मुझे सेंड किया है तो मैं ही सत्संग शेयर कर रही हूँ। अगर आपने किसी और चैनल पे भी इस सत्संग को शेयर किया है तो ये बात मैं नहीं जानती। लेकिन संगत जी, जब भी आप सत्संग शेयर करें तो गुरु जी का हुक्म मान कर ना केवल एक ही चैनल पर सत्संग शेयर करें, चाहे किसी भी चैनल पर करें, क्योंकि ऐसे बड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है, है ना। यदि आपका सत्संग शेयर होना होगा तो होगा ही, क्योंकि जब आप चार जगह सत्संग शेयर करते हैं तो आप कहीं भी सत्संग वापस से सुन नहीं पाते। अब यदि आप एक ही चैनल पर सत्संग शेयर कर रहे हैं तो गुरु जी का आप हुक्म मानकर सिर्फ एक ही चैनल पर सत्संग शेयर कीजिए, और जब वो सत्संग शेयर हो जाता है तो उस चैनल पर आप अपने सत्संग को सुनिए, यानी कि वापस से ब्लेसिंग को प्राप्त कीजिए। क्योंकि सत्संग जब चैनल पर, जब तक वो कच्चा है सत्संग, लेकिन जब वो यहाँ पर आ गया तो अब वो गुरुजी की कृपा से अब वो शेयर हो रहा है, यानी कि अब वो ब्लेसिंग बन चुका है। तो उस ब्लेसिंग को आप लीजिएगा। अगर आप चार जगह सत्संग शेयर कर देंगे तो आप कहीं का भी नहीं सुन पाएंगे, है ना। आपको पता ही नहीं चलेगा कि हुआ है या नहीं हुआ है, है ना। क्योंकि ये तो बात पक्की है, लिंक तो देखो वापस से मैं भी शेयर नहीं कर पाती, मैं भी नेक्स्ट सत्संग की ही तैयारी करती हूँ, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं हो पाता। तो आपको ही इतना ध्यान रखना होगा। और क्योंकि अब आप Guruji blessing Kalyan Kitta channel के परिवार के सदस्य हैं, तो यहाँ के जो सत्संग आते हैं तो वो आपको सुनने ही चाहिए, क्योंकि वो आपके लिए blessings होती हैं गुरु जी की, है ना। तो धीरे धीरे ही सारे काम होते हैं, लेकिन होते हैं और चमत्कार गुरु जी करते हैं। जितना ज़्यादा आप सत्संग सुनेंगे उतने ज़्यादा ही आपके लिए पॉजिटिविटी क्रिएट होगी, है ना। तो सत्संग सुनते रहिए। और मैं आज के लिए बस इतना ही, दो ही सत्संग शेयर कर रही हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं बनाऊँगी क्योंकि अभी काफ़ी रात हो गई है और मैं अब सत्संग को अभी के अभी अपलोड भी करना चाहती हूँ। तो अब मैं भी नेक्स्ट सत्संग की तैयारी करूँगी और इस सत्संग को मैं शेयर कर रही हूँ। और सत्संग में आप अपनी अरदास लगा सकते हैं, शुक्राना कर सकते हैं और शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। जय गुरुजी।